अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another vlog. Hopefully सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो फाइनली बच्चों के स्कूल खुल गए हैं, किसी के फिफ्टीन अगस्त को ओपन हो गए, किसी के एटीन को हो रहे हैं, किसी के ट्वेंटी फ़र्स्ट को, ट्वेंटी एट तक टिल इसी तरह से ये सिस्टम चलता रहेगा। और फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह यान के स्कूल भी ओपन हो गए। छः बज के पच्चीस मिनट हो रहे हैं। तो मैं सुबह सुबह आज जल्दी उठी थी, ज़ाहिर है क्योंकि एक तो रूटीन को सेट करना बड़ा मुश्किल और वैसे भी ज़ाहिर है अब बच्चों ने स्कूल जाना है तो फिर उसके लिए अपने आप को जो सेट करना ना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर अयान का लंच वगैरह हो गया रेडी और अयान को भी आज मैंने सुबह जल्दी उठाया। फ़र्स्ट डे था, एक तो टाइम पर पहुँची और बच्चे की ज़ाहिर है छुट्टियों में वो रूटीन नहीं थी और थोड़ी सी मैंने सोचा कि इसको आदत हो। वो साथ साथ यानी कि उसका लंच रेडी कर लिया, अपनी बुक्स वगैरह अयान देखेगा। मैंने क्या कर लिया साथ साथ ना कि सुबह उठी गई हूँ तो अपना जो कपड़ों का भी काम ख़त्म नहीं होता, बट मैंने सोचा कि साथ ना मशीन लगा लेती हूँ और कुछ जो शूज़ वगैरह जो थे वो मैंने कल वॉश करके रख लिए थे, साफ़ करके जूते साफ़ रख लिए थे, उनको अब मैं प्रॉपर शूज़ रैक में रख लूँगी। मशीन लगाई हुई है और साथ के साथ क्योंकि गर्मी होती है, स्वेटिंग वाले कपड़े होते हैं तो फिर एक अजीब सी स्मेल अगर कपड़े इकट्ठे करते रहना तो फिर अजीब से वो स्मेल सी आना शुरू हो जाती है। तो एक दिन छोड़कर एक दिन जो है वो मैं लाज़मी मशीन लगाती हूँ। और समटाइम तो होता है कि आजकल अगर गेस्ट आए हुए हैं, बच्चे आए हुए हैं मेरी तरफ, तो फिर तो डेली ही कपड़ों का सिस्टम चलता रहता है। यहाँ पर हमारी दो अदद बिल्लियाँ भी हैं जो कि आपको एक नज़र आ रही है, एक कहीं और होगी। और ये कुछ इसमें से जो मैं लॉन के जो अपने कपड़े होते हैं ना वो मैं साथ के साथ ना हाथ वाले जो हैं वो हाथ से वॉश कर लेती हूँ, जूते वगैरह साफ़ करके रख देती हूँ, साथ ही जो ऑटो मशीन है उसमें कपड़े डाल देती हूँ। इस तरह से सारा जो काम है ना ये वाला धुलाई वाला वो सारा ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर स्टोरी बुक्स थी, अयान ने लास्ट टाइम ये मंगवाई थी हॉरस हेनरी की पूरी जो है ना इनकी रेंज मंगवाई थी। इसमें काफ़ी ज़्यादा बुक्स थी और काफ़ी स्टोरीज थी। ऑनलाइन ऑर्डर किया था इसने, I think so दराज से ऑर्डर किया था। तो बच्चों को मैं दे रही थी कि पढ़ो, तो वो भी पढ़ चुके हुए थे ऑलरेडी। और स्टोरी बुक जितनी मर्ज़ी इकट्ठे करते जाओ ना, बच्चों ने पढ़नी एक ही टाइम होती है, बाद में वो इंटरेस्ट भी नहीं रहता और ज़ाहिर है वो कहते हैं कि हमें पता है इसमें क्या है क्या नहीं है। तो यहाँ पर ना मैं सोच रही थी कि इनको भी मैं कहीं सेटिंग करके रखूँ। और मैं वैसे कहती हूँ अयान को कि ज़्यादा बाय करने से बेहतर है कि अपनी लाइब्रेरी से कहीं या किसी फ्रेंड वगैरह से एक दूसरे से एक्सचेंज करते रहा करो। तो यहाँ पर सिस्टर जो थी और उसने एक आउटलेट पर हम लोग गए और वहाँ से अपने लिए ना उसने टू गाउन लेने थे। वैसे तो वहाँ पर यूके में उसके पास काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि उसको पसंद भी है और वो यूज़ भी करती है वहाँ पर। और ये है कि वहाँ पर बच्चों को लेने छोड़े, घर में जैसी भी ड्रेसिंग की ऊपर से अबाया पहना गाउन पहना तो बच्चे को लेने चले गए। वैसे भी कहीं बाहर गए हैं तो अपने काम तो जो है वो गाउन पहन कर गए। तो मैं, मेरी सिस्टर और हस्बैंड जो थे ना, हम तीनों चले गए फोर्ट्रेस और वहाँ पर बच्चों को भी साथ लेकर गए। और क्या किया कि वहाँ पर ना बच्चों का आपको पता है कि मैं मैं और सिस्टर कह रहे थे कि भाई हस्बैंड मेरे जो बच्चों को कंट्रोल कर लेंगे, उनके साथ टाइम स्पेंड करेंगे और हम दोनों जो है ना इजी होके कुछ अप, उसने अपनी चीज़ें भी लेनी थी। तो हम ना स्क्वायर मॉल चले गए फोर्ट्रेस स्टेडियम में। तो वहाँ पर जो है हम देख लेंगे क्योंकि बच्चों को अगर साथ साथ लिए फिर ना वो दुकानों में कोई चीज़ नहीं देखने देते। उनके मतलब भी की, की भी नहीं होती और उनको होता है कि हम गेम्स में अपने मतलब की चीज़ों पर चले जाएँ। तो फिर हमें ना वैसे बड़ा इजी हो गया कि हमारा टाइम भी बच गया और हम लोगों ने जो लेना था वो भी ले लिया। और यहाँ पर सबसे पहले बच्चों को बाउलिंग के लिए छोड़ा। और यहाँ पर आके काफ़ी ये हैप्पी होते हैं, फ़न कर रहे थे और हमने सोचा कि इनको ना यहाँ पर छोड़ देते हैं। ये कोई ना घंटा यहाँ पर टाइम स्पेंड कर लें, आधा घंटा जितना भी करना है। उसके बाद वी आर था इसके साथ ही और वो खेल लेंगे और मैं और मेरी सिस्टर चले गए कपड़ों वाली साइड पर। तो कुछ हम लोग देख रहे थे प्रेट प्रेट कलेक्शन में से कि अगर कोई प्रेट अच्छे लगे हों तो प्रेट पहने हुए भी बड़े नाइस लगते हैं, उनकी स्टिचिंग बड़ी अच्छी होती है। कपड़ा चाहे वो अनस्टिच में भी बड़ा हो ना, लेकिन जो इनका स्टिच्ड हुआ होता है ना, वो ऐसे ऐसे टेलर्स की सिलाई होती है और उनकी डिज़ाइनिंग उन्होंने की हुई होती है कि वो शेप जो है ना पहनी बहुत अच्छी लगती है। तो खैर प्रेट कलेक्शन में से तो कोई पसंद नहीं आया। मैंने एक कुर्ता लिया था, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। और बाकी हम लोग देख रहे थे कि क्या सीन है, क्या नहीं है, क्या लेना है, क्या नहीं लेना। उसके साथ साथ यहाँ पर इन्होंने लगाया हुआ था, इस पर प्रेट पे भी फिफ्टी परसेंट ऑफ लगाया हुआ था। और जो इनकी ये जो है ना ट्राउज़र्स वगैरह इस पे भी उन्होंने लगाया हुआ था। तो हम लोग लाइमलाइट गए, उसके बाद हम लोगों ने सफ़ायर पर जाना था, खाड़ी से लिए कपड़े, इसी तरह से डिफरेंट डिफरेंट जगहों से हम लोगों ने ना बाई किए। और ऐसे ही होता है मॉल में अगर चले जाते हो तो कोई एक सिलेक्टेड जगह नहीं होती, कोई एक शॉप नहीं होती, यहाँ से हमने करना होता है। फिर जी बच्चों ने भी खेल कूद लिया और हम लोगों ने भी जो लेना था वो ले लिया, फ्री हो गए। तो लास्ट पे हम लोगों ने सोचा चलो कोई खाना वाना खाते हैं, बच्चों ने जो लेना था पहले प्लान बना के के एफ सी चलते हैं। उसके बाद ये है कि फिर ना ऊपर वाले पोर्शन में फूड पॉइंट पर चले गए और वहाँ पर जो है एक जगह से हम लोगों ने किसी ने जिसने बच्चों ने जिंगर लेना था, किसी ने ए, साथ फ्राइज़ तो थी और किसी ने विंग्स वगैरह लेने थे, किसी ने अपने मतलब की चीज़ लेनी थी। मैंने और सिस्टर ने हर बिरयानी मंगवाई थी, लेकिन इतना कोई ना ख़ास टेस्ट नहीं, मज़ा नहीं आया हमें। ठीक था, बस पेट भर गया, बट वो जो एक होता है ना कि खाना खाते हुए मज़ा आना और खाने का टेस्ट अच्छा था, वो इतना कोई ख़ास नहीं था। लेकिन खैर टाइम गुजर गया। उसके बाद जी अब हम लोगों ने सोचा है कि अब तो काफ़ी टाइम भी हो रहा है और ये है कि हम लोगों ने कुछ भी नहीं, आजकल वैसे भी मॉल जो होते हैं ना वो उनकी टाइमिंग्स ऑफ़ की जो है वो जल्दी की होती है। इसलिए सोचा कि चलो जल्दी जल्दी जो हमने काम अपने निपटाने थे, खैर वो कर लिए हैं, उसके बाद हम चले जाएंगे। अभी मैंने और सिस्टर ने कहीं बाज़ार भी जाना था, उसने लोकल बाज़ार जाकर एक दो चीज़ें लेनी थी, वो हमें टाइम नहीं मिल रहा कि बच्चों को कैसे मैनेज करें कैसे नहीं। तो होपफुली आज का vlog अच्छा लगा होगा। दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।